किसी की मुस्क राहटों पे हो निशार किसी का दर्द मिल सके थो ले उठा किसी के वास्ते हो तेरे दिल में प्यार जीना इसी का नाम है किसी की मुस्क राहटों पे हो निशार किसी का दर्द मिल सके थो ले उठा किसी के वास्ते हो तेरे दिल में प्यार जीना इसी का नाम है लखी बेटा, चाय पिएगा क्या? मम्मी दू दो तो वो दे दो और कुछ खाने को दो दो बहुत भूक लगी है ममी पापा का है? मुझे उनसे कुछ कान था बेटा पापा वॉक पर गये है बस आते ही होंगे जीनसे का खाने के बेटा, बेटां गये है बुण आते ही है गड़ मॉर्न पापा बहुत थग गया होई अच्था पापा मुझे नहीं क्रिकेट बैट लेनी थी ठीक है बेटे, आप रेड़ी हो जाओ, फिर चलते हैं बाबु जी, आपकी चाय रेड़ी है, अंदर आजाएए पर पापा, इतनी जल्दी क्यों? आज तो आपकी चुट्टी है ना? हाँ बेटे, आज मेरी चुट्टी है पर आज मद्दान भी तो है, इसलिए जल्दी से पहले वोल डालने चलेंगे और फिर शॉपिंग के लिए चलेंगे जी, बेटा आमर, मेरी दवाई खतम हो गई है, बाजार जा तो लेते हो गया आना जी, बाबुजी बाबुजी, हम सभी बाजार जाही रहे हैं, आपकी दवाईयां भी ले लेंगे और हाँ, आपके ये चश्मे का फ्रेम बहुत पुराना हो गया है, इसे भी चेंज करवा लेंगे कहा जाना है, और आज अमर को आफिस नहीं जाना क्या नहीं बाबुजी, आज पापा की छुट्टी है, आज मद्दान है ना, हम सब लोग वोट डान ले जा रहे हैं नहीं नहीं भाई, तुम लोग जाओ, मैं का करूंगा मद्दान में आकर पर बाबुजी मद्दान करना कितना ज़रूरी है, अरे भाई, मेरे एक वोट से क्या फरक पड़ जाएगा, मैं तो अपना मन पसंद सीरियल लेखूंगा लाइए बाबुजी बाबुजी आप गलत बटन दबा रहे थे, देखें बाबुजी हमारी जिन्दगी में एक बटन का कितना महत्त्व है, मतलब? मतलब एक एक बटन दबाने से हमारे घर में रोश्नी हो जाती है, और एक बटन दबाने से पंखा चालू हो जाता है आप रेडियो का एक बटन दबा कर अपने पसंदीदा गाने सुन सकते हैं, और एक बटन दबा कर टीवी देख सकते हैं और एक बटन दबा कर मेरा लेप्टॉप भी स्टार्ट हो जाता है पर तुम लोग मुझे ये सब क्यों बता रहे हो? क्योंकि बबुजी ऐसा ही एक बटन दबा कर आप अपना फूट भी दे सकते हैं और बबुजी मद्दान करना तो हमारा कर्तव्य है, हमारी जिम्मेदारी है और बबुजी आप ही कहते हैं न कि हमें अपने कर्तव्यों से कभी पीछे नहीं अटना चाहिए और बाबुजी आपने तो अपना हर कर्तव नभाया है, पिर चाहे मेरी परवरिश हो, मेरी पढ़ाई हो आपने अपनी हर जिम्मेदारी नभाई है, और ये और ये तो देश का काम है पर भाई मुझे ये मशिन मशिन समझ में नहीं आती बाबुजी मद्दान करना बहुत आसान है, आपको बस EBM मशिन में अपने पसंदीदा प्रित्याशी के सामने वाला बटन दबाना है जैसे ही आप बटन दबाएंगे, आवाज के साथ लाल लाइट जलेगी, लाइट जलने का मतलब है आपका मद्दान हो गया और पापा, वीवी पैट से पर्ची भी तो निकलती है जी हाँ बाबुजी, EBM मशिन के पास एक वीवी पैट बॉक्स रखा रहता है जिसमें मद्दान के तुरंट बाद एक पर्ची दिखाई देती है इस पर्ची में प्रिट्ट्याशी का नाम, बद्दाता क्रमांक और चुनाव चिन होता है और यह पर्ची साथ सेकंड तक दिखाई देती है उसके बाद वैकट के बॉक्स में गिर जाती है पर ऐसा क्यों? ऐसा इस लिए ताकि मद्दाता इस सुनीशिट कर सके कि उसने जिस प्रिट्ट्याशी को वोट किया है, वोट उसी को गया है और नहीं? हाँ बाबुजी, एविय मशीन से वोट करना बहुत आसान है बेटा, वोट करना तो बहुत आसान है पर अभी कोरोना चल ला है और मा, बहुत धेर सारे लोग होंगे पर बाबुजी, चुनाव आयोग ने कोरोना से बचाओ के लिए बहुत सारे इंतजाम किये हैं भई, हमें भी तो इस बारे में पता चले रुकिए, मैं आपको चुनाव आयोग की सारी गाइडलाइन सभी दिखाता हूँ बिटा मैंने आपको चुक पेंट रहे दी थी, वो आप टीवी में लगा दी पापा मैंने पहली लगा दी लाइन में सामाजिक दूरी पनी रहे, इसके लिए 6 फिट पर निशान लगाए जाएंगे मतदान केंद्रों पर बियेलो और स्वयम सेवक उपस्तित रहेंगे ताकि सामाजिक दूरी का कड़ाई से पालन हो सके जो भी मतदान केंद्र पर आएगा, उसका तापमान टेंपरिशर गंसे लिया जाएगा जिसका तापमान अधिक आएगा, उससे आखरी में मतदान करने हे तू अनुरूद किया जाएगा महिलाओं और पुर्शों के लिए अलग-अलग एक छायदार पर तीक्षा करने का इस्थान बनाये जाएगा यह मतदान केंद्र परीसर में ही रहेगा जिससे वोटर बिना अपनी सुरक्षा के बारे में चिंता करे मतदान कर सकता है प्रत्येक मतदान केंद्रों पर साबन और पानी का इंतजाम भी किया जाएगा प्रत्येक मतदान केंद्र के प्रवेश और निकासी स्थल पर सैनिटाइजर भी रखा जाएगा जो मतदाता मास्क नहीं लगा कर आएंगे उनके लिए हर मतदान केंदर पर रिजर्व में फेस मास्क रखा जाएगा जगे जगे COVID-19 के पोस्टर लगाए जाएंगे जिससे की सभी मतदाता जागरूख हो सकें मतदान केंदरों पर मतदान कर्मियों और पॉलिंग एजन्टों के लिए बैठने की वेवस्था सोशल डिस्टेंसिंग के मानकों के अनुसार की जाएगी यदि पॉलिंग एजन्ट या मतगडना एजन्ट का निर्धारिच सीमा से अधिक तापमान है तो पीठा सीन अधिकारी द्वारा उनके रिलीवर की अनुमती दी जाएगी जो तद उनुसार रिकॉर्ड रहेगा मतदान की पहचान की प्रकृरिया के दौरान मतदाताओं को पहचान के लिए फेस मास्क नीचे करने की आवशक्ता होगी फेस मास्क तभी तभी उतारा जाए जब उसकी आवशक्ता हो किसी भी समय सामाजिक दूरी बनाए रखने वाले प्रतेक मतदान अधिकारी के सामने केवल एक मतदाता को खड़े होने की अनुमती होगी मतदान रेजिस्टर पर हस्ताक्षर करने और मतदान के लिए EVM का बटन दबाने के लिए मतदाता को हाथ दस्ताने प्रदान किये जाएंगे मतदाताओं द्वारा उपियों के लिए स्पष्ट निर्देश के साथ उचित इस्थानों पर बूत के अंदर सैनिटाइजर रखे जाएंगे स्वास्त अधिकारीयों की देखरेक में COVID-19 से संबंदित निवारक उपायों का कड़ाई से पालन किया जाएगा सेक्टर मजिस्ट्रेट अपने आवंटित मतदान केंदरों पर इसका निरिक्षण करेंगे तथा वे कोरोना मरीज जो अस्पताल में भरती हैं अत्वा कोरोना संदिक्ट जो कोरुंटीन में हैं वे पूर्व में आवेदन कर डाक मतपत्र के माध्यम से अपना वोट डाल सकेंगे एवं असी वर्ष से अधिक आयू के बुजर्ग और तिव्यांगों को भी पूर्व आवेदन पर डाक मतपत्र की सुवीधा दी जाएगी तो बाबुजी आपने देखा आयोग की तरफ से कोरोना से लड़ने के लिए कितने कड़े इंतिजाम किये गए हैं और इसी वे बाबुजी हम सब का बोट डालना बहुत जरूरी है क्या हुआ बाबुजी कहा जा रहे हैं तैयार होने मद्दान करने नहीं चलना है क्या चलो अपनी जिम्मेदारी निभाते हैं पर परियार के साथ मद्दान रखे आते हैं